नमस्कार, हेलो दोस्तों, Ghar Ka Khana Sehat Ka Khazana में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बना रहे हैं Oreo Biscuit Cake, जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार है, टेस्टफुल है। इसे आप बर्थडे में, एनिवर्सरी में, पार्टी में कभी भी बना सकते हैं, जब भी आपका मन हो। बहुत ही इजी तरीका हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, बहुत ही इजी तरीका हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जिससे कि केक बनाने में आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। और सबसे बड़ी और ख़ास बात, आपको इस केक को बनाने में कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। बहुत ही कम मेहनत में फटाफट से बन जाने वाला केक बहुत ही टेस्टी यमी है। दोस्तों ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप देख रहे होंगे कि केक कितना सुंदर, सॉफ्ट, स्पंजी, मॉइस्ट बना है, एकदम परफेक्ट। जब आप इसे बनाकर खाएंगे सच में दोस्तों आपको मज़ा आ जाएगा।
तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिएगा recipe स्टार्ट करते हैं। केक बनाने के लिए सबसे पहले हम इस तरह का कोई भी बड़ा सा बर्तन ले लेंगे जिसमें हमारी केक टीन ईजिली आ जाए, उसके ऊपर ढक्कन भी ईजी लग जाए। इस तरीके का कोई भी बर्तन ले लेना है, आप कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हैं, प्रोसेस सेम रहेगा। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नॉर्मल खाने वाला नमक है ये, करीब 250 ग्राम नमक लिया है हमने। ये यूज़ किया हुआ नमक है इसलिए ये ऐसा दिख रहा है। इस नमक को आपको यूज़ करने के बाद फेंकना नहीं है, ठंडा होने पर एयरटाइट कंटेनर में रख लेना है। इसका इस्तेमाल आप फिर से कई बार केक वगैरह बनाने में इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम कर रहे हैं। नमक डालने के बाद गैस को ऑन कर लेंगे और लो फ्लेम में करीब 10 मिनट के लिए गर्म करने के लिए इसे छोड़ देंगे। और जब तक ये नमक गर्म हो रहा है, बर्तन गर्म हो रहा है हमारा, तब तक हम यहाँ पर जिस बर्तन में हमें केक बनाना है उसमें हम इस तरीके से घी डाल के थोड़ा सा या तेल डाल के इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे हम इसको अच्छे से चारों तरफ से। तो बर्तन में घी या ऑयल लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर रख देंगे ये इस तरीके से, इसके साइज़ का हम काट लेंगे किसी भी प्लेन पेपर को और रख देंगे इसके ऊपर। इसके ऊपर भी थोड़ा सा हम घी या तेल डाल के इसको हमें अच्छे से इसके ऊपर लगा देना है। और इस तरीके से घी लगाने के बाद इसको हम साइड में रख देंगे। और अब हम यहाँ पे ले रहे हैं ओरियो बिस्किट, ये 10 रुपये वाले हमने 4 पैकेट लिए हैं, आप 20 रुपये वाले 2 पैकेट भी ले सकते हैं। और अब इसको हम खोल कर ये सारे बिस्कुट को हम निकाल लेंगे। बिस्किट खोलने के बाद अब हम जो बिस्किट के अंदर की क्रीम होती है उसको हम अलग रख देंगे और बिस्किट को अलग कर देंगे। आप चाहे तो क्रीम समेत बिस्किट को भी मिक्सर जार में इसको पीस सकते हैं, बट हम यहाँ पर क्रीम को निकाल रहे हैं अलग। इस क्रीम का हम आगे वीडियो में बताएंगे इसका हम क्या करेंगे। तो इस तरीके से हम सारे बिस्किट की जो क्रीम है उसको हम निकाल लेंगे, अलग कर लेंगे और बिस्किट को साइड में रख देंगे। आप ओरियो बिस्किट की जगह कोई भी बिस्किट ले सकते हैं। बिस्किट सबके घरों में होते हैं और उनमें से कई बिस्किट ऐसे होते हैं जिसे हम खाते नहीं हैं। अलग-अलग तरह के बहुत सारे बिस्किट रखे हुए होते हैं जिन्हें बच्चे आप नहीं खा रहे होते, वो ऐसे ही रखे हुए होते हैं। तो घर में रखे हुए इन बिस्किट से भी आप सेम इसी तरीके से मज़ेदार टेस्टी केक बना सकते हैं जो खाने में बहुत बहुत टेस्टी लगता है।
तो सारे बिस्किट्स में से हमने क्रीम को अलग कर लिया है और बिस्किट को अब हम मिक्सर जार में रख देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे 3 से 4 चम्मच करीब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी अपने हिसाब से रख सकते हैं, तो टेस्ट के हिसाब से आप चीनी डालेगा इसमें। तो 3 से चार, चार चम्मच करीब हमने इसमें चीनी डाल दिया और इसको अब हम ढक कर पीस लेंगे, बारीक बिल्कुल पीस लेना है इसको।
तो ये देखिए बिस्किट को हमने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। आप देख रहे हो कितना बारीक पीसा है। बिल्कुल इस तरीके से आपको भी बिस्किट को बारीक पीस लेना है। दोस्तों, केक बनाने का एक तरीका तो वो होता है जिसमें हम बोल में विस्कर की हेल्प से बैटर को लगातार घुमाते हुए केक का बैटर तैयार करते हैं, जिसमें काफ़ी मेहनत और समय लगता है। लेकिन आज हम ऐसे तरीके से केक बनाएँगे जिसमें आपका चंद सेकंड्स में बिना मेहनती कुछ ही सेकंड्स में बहुत ही बढ़िया सा केक का बैटर बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, केक के बैटर को बोल में विस्कर से फेंटने के बजाय जार में केक के बैटर को बनाएँगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस तरीके से केक के बैटर को बनाएँगे तो ऐसा करने से मेहनत और समय भी बचेगा और चंद सेकंड्स में फटाफट से केक का बढ़िया सा बैटर बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों, केक का बैटर बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे ये करीब एक छोटी कटोरी देसी घी, यानी कि पाँच से छह चम्मच हम घी डाल रहे हैं। आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह, लेकिन हम यहाँ पर घी का यूज़ कर रहे हैं। आप बिना घी या तेल के भी इसे बना सकते हैं, लेकिन बिना घी या तेल से बना जो केक होता है वो टेस्टी तो लगता है, लेकिन थोड़ा सा रूखा लगता है खाने में। तो अगर आप चाहते हैं आपका केक मॉइस्ट बने, सॉफ्ट बने, तो आप घी या फिर ऑयल का यूज़ ज़रूर करें। तो अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर आधा छोटी चम्मच। बेकिंग पाउडर डालने के बाद अब यहाँ पे ले रहे हैं एक गिलास करीब दूध, ये उबला हुआ हल्का गर्म दूध है और इसके अंदर हमने आधा गिलास करीब दूध डाल दिया। तो अब हम इसे चला लेंगे मिक्सर जार में। बहुत ज़्यादा दूध भी नहीं डालना है, वरना इसकी जो कंसिस्टेंसी बिल्कुल ही पतली हो जाएगी। तो कंसिस्टेंसी इसकी कैसी रखनी है आप, आप आगे देखेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। इसमें हमने आधा गिलास करीब ही दूध डाला है। तो मिक्सर जार में इसे चला लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, इसकी कंसिस्टेंसी देखिए। हमने इसमें करीब पौने ग्लास दूध डाला है और इसकी कंसिस्टेंसी केक की इस तरीके की होनी चाहिए। देखिए इस तरीके से बस इतना ही दूध डालना है जिससे हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी का बैटर मिल जाए। तो देखिए कितना चंद सेकंड्स में ही हमारा बैटर बनकर रेडी हो गया है। कोई मेहनत भी नहीं करनी पड़ी और फटाफट से इतना बढ़िया बैटर बनकर रेडी हो गया है। तो अब हमने जो केक का टीन तैयार किया था ग्रीस करके घी से, इसमें हम ये बैटर डाल देंगे, सारा बैटर डाल देंगे इसमें हम। केक के बैटर को इसमें डालने के बाद इसको हम इस तरीके से सेट कर लेंगे ताकि इक्वली सेट हो जाए। और यहाँ पर हमारा जो नमक हमने गर्म करने के लिए रखा था तो उसे भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये नमक हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इसमें रख देंगे इस तरीके का कोई भी एक स्टैंड रख देंगे और इसके ऊपर रख देंगे हम ये केक का जिसमें हमने बैटर रखा था वो बर्तन इसमें रख देंगे, उसे ढक देंगे। तो अब हम इसे ढक कर मीडियम फ्लेम में करीब आधे घंटे तक बेक होने के लिए रख देंगे। तो इसमें टाइमिंग वैसे फिक्स नहीं होता, आधे घंटे से कम भी लग सकता है, आधे घंटे से ज़्यादा भी लग सकता है। तो आप इसे एक दो बारी चेक कर लीजिएगा बीच में। तो यहाँ पर दस मिनट हो गए, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमारा जो केक है वो फूलना स्टार्ट हो गया। आप देख रहे होंगे अभी पक्का नहीं है, बिल्कुल भी ऊपर से दिख रहा है आप क्लियरली। ये देखिए टूथपिक की हेल्प से हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल क्लीन नहीं निकला है इसमें केक का जो बैटर है वो लगा हुआ है, इसका मतलब कच्चा है अभी। तो इसको ढक देंगे और फिर हम इसे एक बार बीच में और चेक कर लेंगे। तो दोस्तों इसे वापस हम इसे ढक देते हैं और बेक होने के लिए इसे छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स इसे आधा घंटा हो गया है, तो चेक कर लेते हैं। बीच में इसे एक बार चेक किया था और तो देख कर लग रहा है बिल्कुल पक गया है। ये देखिए पास से मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बिल्कुल लग रहा है पक गया है, इसको चेक कर लेते हैं एक बारी। तो ये देखिए हमारी जो टूथपिक है बिल्कुल क्लीन निकल रही है, मतलब बेक हो गया। गैस को बंद कर देंगे, उसको सेफली निकाल देंगे इस तरीके से। बहुत गर्म होता है ये, तो ध्यान से निकालेगा और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम यहाँ पर इसके लिए चॉकलेट गनाश तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने पानी को बॉईल कर लिया है, इसके ऊपर रख दिया एक बोल और अब हम इसमें डालेंगे वो जो चॉकलेट सॉरी बिस्किट क्रीम थी निकाली थी, वो इसमें हम डाल देंगे सारी।
तो अब हम इसमें डाल देंगे चॉकलेट, डेयरी मिल्क चॉकलेट डाल रहे हैं हम इसमें, आप कोई भी डार्क चॉकलेट इसमें डाल सकते हैं। तो चॉकलेट डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच करीब देसी घी डाल देंगे, आप बटर भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें थोड़ा सा दूध डाल देंगे और इसे पूरी तरह से मेल्ट होने देंगे। जैसे ही मेल्ट हो जाएगा तो चॉकलेट गनाश बनकर रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा ये मेल्ट हो गया है और ये केक भी हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसको इस तरीके से जो इसके कॉर्नर्स है चाकू के हेल्प से इसको छुड़ा लेंगे इसके कॉर्नर्स को। और अब इसके ऊपर एक प्लेट रख देंगे और इसको पलट देंगे और ऊपर से टैप कर लेंगे। ऐसा करने से केक निकल जाएगा इजीली। तो केक हमारा बड़ी आसानी से निकल गया। और अब हम इसमें से आराम से बटर पेपर को भी निकाल लेंगे, बिल्कुल आराम से निकालेगा, वरना केक भी चिपक कर कभी-कभी इसमें आ जाता है। तो इस तरीके से हम आराम से इसको निकाल लेंगे। तो बटर पेपर को हमने निकाल लिया और ये देखिए गाइस कितना बढ़िया केक बना है। तो ये देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, बहुत ही सुंदर केक बना है। आप देख रहे हो कितना सुंदर बना है, कितना सॉफ्ट बना है और कितना स्पंजी बना है। ये देखिए बहुत ज़्यादा स्पंजी बना है, सॉफ्ट बना है, मॉइस्ट बना है। तो ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आप इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं और या फिर इसके ऊपर इस तरह से चॉकलेट गनाश आप लगा सकते हैं इस तरीके से। चारों तरफ से हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे इसको आराम से। चॉकलेट गनाश लगाने से केक बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। चॉकलेट गनाश को अच्छे से लगाने के बाद इसके ऊपर हम इस तरीके से चॉकलेट जैम्स लगा देंगे। बहुत खूबसूरत लगेगा केक, ब्यूटीफुल लगेगा। डेकोरेट कर देंगे चॉकलेट जैम से, या फिर इसके ऊपर चॉकलेट की कुछ चूरे इस तरीके से साइड में लगा सकते हैं और ये बिस्किट भी लगा सकते हैं, जिसमें भी आपको सही लगे उस तरीके से आप केक को डेकोरेट कर सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। जितना ये ब्यूटीफुल लग रहा है दिखने में, यमी लग रहा है, उतना ही खाने में टेस्टी भी है। तो हम यहाँ पे आपको इसको कट करके दिखा देते हैं कितना मॉइस्ट बना है ये केक। तो इसको इस तरीके से हम कट कर लेंगे, आराम से कट कर लेंगे इसको।
वाह, कितनी इजीली कट हो रहा है ये देखिए। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टफुल है। हमने ये Oreo Biscuit se बनाया, आप किसी भी बिस्किट से बना सकते हैं। घर पे ऐसे ही रखे रहते हैं बिस्किट जो हमें अच्छे नहीं लगते, पड़े पड़े ख़राब हो जाते हैं, तो उससे अच्छा आप इस तरीके से केक बना लीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। और जब भी आपका मन हो आप इस तरीके से केक बना के खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, बच्चे भी खुश हो जाएंगे अगर आप इस तरीके से केक बनाते हैं बिस्किट्स का, और बिस्किट भी आपके ख़राब नहीं जाएंगे। कितना सॉफ्ट बना है ये देखिए, रुई की तरह बिल्कुल मॉइस्ट बना है बिल्कुल। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा यम्मी केक है गाइस, ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की हमारी Oreo Biscuit se बनाई ये केक की recipe पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और recipe पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, share कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.